नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में यानि सिमाज खाना में और आज हम बनाएंगे मैश्रूम मैंशूरियन बहुत ही सिंपल और इजी है और मार्केट में आजकर बहुत ही ज्यादा मिल रहा है सस्ते भी मिल रहा है में काचल और बहुत ही साफ कर लिया है और यहाँ पर इसका प्रिप्रेशन सब्सकर लेते हैं ऑपके साथ बहुत tissue and easy recipe में रिोच टश्टी में धिस्ग लगता है र given तो इसमें पर इसमें हम डालेंगे सबसे पहले मेंने रिलदा व्यल्स अ देना अधा तोड़ी से ज्यादा मैदा एक हम लगेगा तो तो मैं फिर से डाल दूंगे वैधि हम नह tumensi हम धला है और इसमें हम डाल देंगे कॉन फ्लोट फ्लोर यहां पे हमने लैसन लिया है आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं यहां पे हम एक चम्मस दोनों डाल देते हैं एस्पैसी के लिए तीखा पर और चकपटा बनेगा और इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी काली मिर्च तो यहां पे हम अच्छा लगेगा तो यहां पर हमें डाल लेनी है हाप चम्मच लाल मेश पाउडर यह देगी वाला है तीखा नहीं है इसे हमें हाप चम्मच एड़ कर लिया है इसी के साथ थोड़ा सा हमें ओयल करना पड़ेगा इसमें उसके बाद नमक एड़ कर लेंगे पहले ओयल डाल लेते हैं तो यहां नमक चाट Dal弃 लेंगे देगा और यहां पे दो चमच तो तो हमें पानि एड़ कर लें यहां पर हाथ भी उज़कर सकते हैं और चमछ भी आपको जैसे एजी लगे आप इसे कर सकते हैं हाथ से ज्यादा बेटर लागी आप लग रहे हैं तो इसे अच्छे से मिक्स हो जाएगा थोड़ा सा पानी और एड़ कर लेंगे थोड़ा कोट कर लेना है इसको इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं तील को गरम कर लेते हैं तब तक हम से कोट करेंगे तब तक हम इसकोट गरम कर लेते हैं इसे मिक्स करते हो थोड़ा टॉस कर लेंगे ताकि नीचे का जो मैदा है उपर आजाए और अच्छे से कोटिंग हो जाए यह देखें जादा भर बर अलगे तो आप थोड़ा पानी और एड़ कर सकते हैं यहाँ पर बहुत ही बढ़िया से हमने इसे मिक्स कर लिया है थोड़ा सा डाल देती हूं और यह देखें आप परफेक्ट है यह विल्कुल ची पकर आए मैदा इसके उपर अच्छे से कोट हो ही वर घड़ा है और जाए मिपमाने यह च्छूब आप और blanc अधिंगे शntयर इन शत दो चर्यवद सब्राइब राब पर ऐवे हैं यह दो और सबदो है कि दक जीन्ठ के कि प्रिदंगे उसा आएए ज्य आए कि ति प्रिंदे प्राइं शिब्न से इस इसितकों लिसे पर जैसे ही आप अधरक और नाशन कपेश डालेंगे न बहुत अच्छी से कुछ बूआएगी अधर पर ही मॉस्ट मेंच जो है मॉस्ट मेंच बियन बनके रेडी होगा जैसे यह थोड़ा सा अगर फ्राई हो जाए इसको हम तर्णिसल देंगे यह देखिए हलके हाथों से टर्ण कर लेना है गोल्डन होने तक थोड़ा फ्राई कर लेना है यहां पर हमारा मस्टो मच्छे तरीके से फ्राई हो गया है लिल्कुल फ्रेस्पी से देखिए और अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे यह देखिए प्राई कर लेंगे यह लेंगे तर लेंगे मिल्यवी यहां पर हमने दूसरा बैस भी प्राई कर लिया है बहुत क्रेश्पी और बढ़िया इसे हम निकाल लेते हैं सारा हमने यहां पर मश्रूम जो है अच्छे से क्रेश्पी प्राई कर लिया है यहां पर हमने ऑइल भी घू च्राइश्पी यहां पर हमने लगभड़ एक से डर्चाल चंबा चंबार से ओईल के लिया है इसाथ हम दाल देखा है याँ पर लासा सबस्क्न हまだ तुकड़ा अदरसका है कि बाइं है यहांपर दीकी वाली यह उने करने है जैसे यह थोड़ा निक्स हो जाए तोड़ा इसको पका लेंगे ज्यादा में थोड़ा भुनना है यहाँ पे हम डालेंगे कटा हुआ पुड़ा से इतना भुनना ही कि इसमें से खुस्बू आने लगे हमें जरा तभी तो अच्छा लगेगा को यहां पे हमने वोनियन यहां तो है कि यहां पे हम्नेिये वह यहां है कि ऑन घ्रिभा घ्रिष अजरा नहीं हुआना कि आदा िबीच मिर्ज इससंसे पाहले दाल दे लिए मेंडियोनक यहां तरहं रचशाट में आपर शोटे शाट कर लेगे। मिर्च पकल निया है इसे युड़ा पर नेलेखा एक बिर प्रोट न दालधे शाथे हैं यहीं बाड़ा साथे शोटे लेवा देंगें, गुर्छाट भूणाए it, कौलें है. युज्ट इम ट्युक्ब दू लेगे!. थोड़ा का मदल लगेगा तो उपड़ से भी डाल सकते हैं यहां पी हम डाल देंगे ग्रीन चिली सॉस दो चम्मचे भी है थोटे वाले चम्मचे इसे हम मिक्स कर लेंगे आट कोहज़क आट करी को जादा दार चलना है तो जादा सोया कोट डाल ले कुछ रिखन आटा में कीविया यहां पी एक चम्मर दीनिघा डाल देंगे यहां पे चमर डाल देंगे पानी पानी से पहले इसमें डाल रहे हूं थोड़ा से मिक्स किया है एक से ड़र चमर चमने यहां पे कॉन फ्रॉस्ट इसे गाणा होने के लिए डाल देंगे जैसे थोड़ा गाणा हो जाएगा रेखे इसे हम निक्स कर लेते हैं फ्लेम को लोग रखे थोड़ा सा पानी मैं और एड़ करूंगी ताकि मैं चूरियन में थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए तो सोस वाली का टोरी में हमने हाप को टोरी पानी लिया है इसे मिक्स कर लेंगे यहां पर थोड़ा से में और डालती हूं थोड़ा कमले सुख जाएगा विल्कुल यहां पर हम लगभर आधा ग्लास पानी एड़ कर लिया है यह देखिए थोड़ा सा पानी को बलने देते हैं और यहां पर हम फ्लेंड को हाइड कर लिया है ताकि यह जल्दी उबल जाए और यहां पर मेंचेरियन डाल देंगे थोड़ा पानी पक जाए थोड़ा तो पक जाए इसमें डाल देंगे इसे हम मिक्स कर लेंगे अगर आपको ग्रेवी जादा चाहिए थोड़ा पानी जादा डालें और हमारे यहां पर मस्रूम मेंचुरियन बनके रेडी हो गया है इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमग इसमें हम हाप चम्म से भी थोड़ा कम और नमक एड़ी कर रहे हैं जोकि सॉस में भी नमक होता है और मस्रूम में भी हमने नमक डाला था इसलिए और यह लिए इसमें आप डाल देंगे सेस्मा सिट्स थोड़ा सा अ उपर से डाल लेते हैं तो यहां पर उपर से सेस्मा सिट्स जो है हम डाल देते हैं लिद्ची हमारे मेंचुरियन बनके रेडी है गयस को आफ करेंगे इसे सर्व करेंगे है क closing हमने यहां पर बती है बहुत ही बढ़िये थोड़ा स安全 बना की और बहुत ही बढ़िया झाल है तो ऑसे फटोड़ासा गानिस कर लित है बहुत ही बढ़िया इजी रेश्वी ऐ खाने में बहुत ही टेस्टी वह ता है ज्रूर बनाएं घ्रेस dije लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद थाइंक यू